Hard hitting vlogs. Hello viewers, भी आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra. दोस्तों, इस वीडियो में हम पड़ताल करेंगे कि क्या Bharat Jodo Yatra Rahul Gandhi के लिए मील का पत्थर साबित होने जा रही है। Bharat Jodo Yatra के अब तक के सफ़र में देखा जाए तो राहुल गांधी का प्रदर्शन बेहतरीन रहा है। ना तो छुट्टी ली है, ना ही कोई बचकानी हरकत ही की है। अब तो एक ही सवाल बचता है कि क्या 2024 में कांग्रेस को कोई मुकाम दिलवा पाएंगे। फ्रेंड्स, राहुल गांधी खुलकर खेलने भी लगे हैं और बोलने भी लगे हैं। Bharat Jodo Yatra से राहुल गांधी के आत्मविश्वास में जो इजाफा हुआ है सामने भी आ चुका है। हाव भाव में भी काफ़ी बदलाव नज़र आ रहा है। राहुल गांधी का ये कहना कि वो Bharat Jodo Yatra का नेतृत्व नहीं कर रहे हैं, पहले भी डिस्क्लेमर जैसा ही लगता था। करीब करीब वैसे ही जैसे कांग्रेस में वो बाकी सांसदों जैसे ही हैं। थोड़े महत्व की बात हो तो कांग्रेस कार्यकारिणी के सदस्यों जैसे, लेकिन माना तो यही जाता रहा है कि कांग्रेस के रिंग मास्टर अभी भी वही हैं। अब राहुल गांधी को पहली जैसी बातें करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, शायद इसलिए भी क्योंकि कांग्रेस अध्यक्ष की कुर्सी पर अब मल्लिकार्जुन खड़गे को बैठाया जा चुका है। ये बात अलग है कि उनकी भूमिका हाथी के दिखाने के दांत से ज़्यादा नहीं मानी जाती होगी। फ्रेंड्स, पहले राहुल गांधी का सिर्फ एक ही काम लगता था, कोई भी बहाना खोजकर प्रधानमंत्री मोदी को टारगेट करना, चाहे जैसे भी संभव हो, चाहे कोई भी मुद्दा हो, बेरोजगारी, नोटबंदी, जीएसटी से लेकर चीन के मुद्दे पर भी। अब राहुल गांधी के भाषण का दायरा भी बढ़ गया है। अब तो देश के लिए अल्टरनेटिव विजन की बात करते हैं। अब वो विपक्षी से, विपक्ष से सीधा संवाद करते हैं। साथ आने पर सम्मान बनाए रखने का वादा तो करते ही हैं, लेकिन ये बताना नहीं भूलते कि शर्तें तो कांग्रेस की ही लागू होंगी। फ्रेंड्स, क्षेत्रीय दलों की हदें भी समझाने लगे हैं ताकि कांग्रेस की हैसियत को कम करके आंकने की कोई भूल ना करे। बीजेपी की बात और है, लेकिन क्षेत्रीय दलों की ये मजाल तो नहीं ही होनी चाहिए। राहुल गांधी की नई राजनीति के पहले शिकार तो अखिलेश यादव ही हुए हैं। राहुल गांधी 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी और प्रधानमंत्री को शिकस्त देने का इरादा और पूरा प्लान तो समझा ही चुके हैं। अब तो ये भी बताने लगे हैं कि कांग्रेस की सरकार बनी तो न्याय योजना लागू की जाएगी और लोगों के खाते में बहत्तर हज़ार रुपये डाले जाएंगे। निश्चित तौर पर Bharat Jodo Yatra में जुटी भीड़ राहुल गांधी का जोश बढ़ा रही होगी, खास तौर से यूपी में। ऐसा भी लगा होगा जैसे विधानसभा चुनावों से भी ज़्यादा समर्थन लोग अब देने लगे हों। लेकिन क्या ये अगले डेढ़ साल तक यूं ही कायम रह सकेगा? ये सवाल तो राहुल गांधी के साथियों को भी परेशान ही कर रहा होगा। दोस्तों, ऐसे भी समझ सकते हैं कि यूपी में Bharat Jodo Yatra को जो समर्थन हासिल हुआ है उसमें राहुल गांधी जितना ही बीजेपी नेतृत्व भी खुश हो रहा होगा, ये तो हो सकता है अमित शाह ने अगले आम चुनाव के लिए मोदी के मुकाबले राहुल गांधी का राहुल गांधी का नाम लेना भी उसी खुशी का इजहार हो। देखा जाए तो Bharat Jodo Yatra अपने ज़्यादातर महत्वपूर्ण पड़ावों से गुजरते हुए आगे बढ़ चुकी है। उत्तर प्रदेश ऐसा ही एक पड़ाव था। अब तो सिर्फ श्रीनगर पहुंचकर राहुल गांधी का झंडा फहराना ही बाकी रह गया है। दोस्तों, ब्रेक लेने से पहले राहुल गांधी लाल किला पहुंचकर Bharat Jodo Yatra के तहत भाषण दे ही चुके हैं। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या Bharat Jodo Yatra आगे चलकर राहुल गांधी को लाल किले पर भी झंडा फहराने का मौका देगी? दोस्तों, राहुल गांधी की तात्कालिक कामयाबी से मोदी शाह के खुश होने की खास वजह भी है। जो चीज़ अमित शाह यूपी चुनाव 2022 में मायावती से चाहते थे, पश्चिमी यूपी में कुछ हद तक वो काम राहुल गांधी ने कर दिया है और Bharat Jodo Yatra में मुस्लिम समुदाय की मौजूदगी इस बात का सबूत है। फ्रेंड्स, Bharat Jodo Yatra यूपी के जिन तीन जिलों से गुजरी है वहाँ बड़ी मुस्लिम आबादी रहती है। गाजियाबाद, बागपत, शामली और कैराना में मुस्लिम वोटर निर्णायक भूमिका में देखे जाते हैं। बेशक मुस्लिम समुदाय कांग्रेस का पारंपरिक वोटर रहा है, लेकिन यूपी चुनाव में तो यही देखने को मिला कि ज़्यादातर वोट समाजवादी पार्टी की तरफ चले गए। व्यूअर्स, आपको याद होगा कि अमित शाह ने यूपी चुनाव के दौरान बीएसपी की प्रासंगिकता का जिक्र किया था, जिसे मायावती की तरफ मुस्लिम वोटर का रुख मोड़ने की कोशिश के तौर पर देखा गया। वही मुस्लिम समुदाय राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra में दिलचस्पी दिखाने लगा है। जाहिर है सबसे ज़्यादा चिंतित तो अखिलेश यादव ही होंगे। राहुल गांधी जिन रास्तों पर पदयात्रा कर रहे थे उन पर मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों से लेकर हिजाब पहनी महिलाएं भी खड़ी दिखीं और पूरे रास्ते कांग्रेस जिंदाबाद और राहुल गांधी जिंदाबाद के नारे भी लग रहे थे। राहुल गांधी और उनके साथ ही जब शामली से निकले तो साथ में कुछ मुस्लिम उलेमा भी देखे गए, जो काम सलमान खुर्शीद और नसीमुद्दीन सिद्दीकी पूरी चुनाव में यूपी चुनाव में नहीं कर पाए थे। Bharat Jodo Yatra के बाद कुछ दिन वे भी चैन की नींद सो ही सकते हैं। तो ऐसा लगता है कि जैसे जितनी भीड़ यूपी के कुछ इलाकों में जुटी है, अब तक की पूरी भारत यात्रा में वैसी भीड़ कहीं देखने को नहीं मिली है। लेकिन ये भी नहीं भूलना चाहिए कि भीड़ वोटों में तब्दील नहीं होती। अगर ऐसा होता तो वो गिनती के ही अपवाद होते हैं। फ्रेंड्स, राहुल गांधी की यात्रा भीड़ बीजेपी के लिए थोड़ी अच्छी लगती है, क्योंकि इसमें उसे मुस्लिम वोटों का बंटवारा नजर आ रहा होगा। अखिलेश यादव और जयंत चौधरी या मायावती को काफ़ी परेशान कर रहा होगा, क्योंकि ये उनके वोट बैंक में सेंध नहीं बल्कि दिन दहाड़े लूट जैसी घटना है। यूपी के हिस्से की यात्रा को अब कांग्रेस की तरफ से गंगा जमुनी तहजीब के तौर पर प्रचारित किया जा रहा है। तस्वीरें शेयर कर मोहब्बत की दुकानें खोलने का कांग्रेस की तरफ से वायदा किया जाने लगा है। दोस्तों, राहुल गांधी अक्सर कहते रहे हैं कि वो डरते नहीं हैं। पहले वो ऐसी बातें बीजेपी और मोदी को लेकर कहा करते थे, लेकिन अब वो ठंड को लेकर भी वैसी ही बातें करने लगे हैं। Bharat Jodo Yatra में ब्रेक के दौरान राहुल गांधी ने मीडिया को ये समझाने की कोशिश की कि ठंड भी उसे ही लगती है जो उससे डरता है। असल में कड़ाके की ठंड में टी शर्ट कर पहनकर घूमने को लेकर राहुल गांधी की दलील थी। राहुल गांधी ने तो निडर और डरपोक नेताओं की कांग्रेस में कैटेगरी भी बना रखी है। जिन नेताओं के बीजेपी में चले जाने की संभावना लगती है, राहुल गांधी की तरफ से उनको डरपोक करार दिया जाता है। प्रियंका गांधी वाड्रा ऐसे बताती हैं कि चूंकि कांग्रेस का संघर्ष मुश्किल है और लंबा चल सकता है, इसलिए हर किसी के लिए टिके रहना भी मुश्किल हो सकता है। दोस्तों, राहुल गांधी की नज़र में वे कांग्रेस नेता जो मोदी शाह को आगे बढ़कर टारगेट करें या लगातार चैलेंज करते रहें, निडर नेता हैं। हालांकि राहुल गांधी का स्टैंड कभी-कभी संदेह भी पैदा करता है, क्योंकि मोदी पर बयान देने को लेकर वो मणिशंकर अय्यर से माफ़ी भी मंगवाते हैं और अनुशासनात्मक कार्रवाई भी होती है। जब प्रधानमंत्री कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के रावण जैसा बता देने के बाद भी कोई कुछ नहीं बोलता, राहुल गांधी भी नहीं। दोस्तों, और ये भी Bharat Jodo Yatra का ही असर है कि राहुल गांधी को मोहब्बत का मसीहा से लेकर जननायक के तौर पर पेश किया जाने लगा है। राहुल गांधी की तस्वीर के साथ कांग्रेस के आधिकारिक Twitter हैंडल से एक पोस्ट में लिखा है, कोट, निडरता का दूसरा शब्द जननायक, अनकोट। हाल ही में राहुल गांधी से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में 2024 के आम चुनाव को लेकर एक सवाल पूछा जा रहा था, लेकिन राहुल गांधी ये कहते हुए सवाल टाल गए कि अब वो समझदार हो गए हैं और वो हेडलाइन के लिए किसी के झांसे में नहीं आने वाले हैं। दोस्तों, रास्ते पर राहुल गांधी लोगों से गले मिलते, हाथ पकड़कर चलते हुए भी देखे गए हैं। मां सोनिया गांधी और बहन प्रियंका गांधी के साथ पारिवारिक प्रेम के सार्वजनिक इजहार के उनके तरीके ने भी लोगों का ध्यान खींचा है। सबसे पहले वे कर्नाटक में सोनिया गांधी के जूते के लेस बांधते हुए राहुल गांधी की तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब शेयर की गई थी और अब दिल्ली लौटे तो मां के साथ कई तस्वीरें शेयर की थीं। मां बेटे के प्रेम का जिक्र राहुल गांधी ने तब भी किया जब प्रधानमंत्री मोदी की मां की तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी। मो-, मोदी की मां हीराबेन के निधन पर भी राहुल गांधी वैसी ही प्रतिक्रिया देते रहे थे। दोस्तों, राहुल गांधी सोशल मीडिया पर ऐसी तस्वीर खुद भी शेयर कर रहे हैं और मीडिया को भी मौका दे रहे हैं, जिनको ना तो कोई नज़रअंदाज कर सकता है, ना ही राजनीतिक विरोधी ऐस वैसा रिएक्शन दे सकते हैं जैसा बाकी मामलों में देखने को मिलता है, और राहुल गांधी इसका भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं। दोस्तों, Bharat Jodo Yatra के दौरान राजस्थान में तो प्रियंका गांधी भी दौड़ती हुई देखी गई थीं, लेकिन राहुल गांधी तो पूरे रास्ते एक ही मोड में देखे गए हैं, तेजी से चलते और कभी दौड़ते हुए भी।
फ्रेंड्स, राहुल गांधी के साथ चल पाना कांग्रेस नेताओं के लिए भी मुश्किल हो रहा है। वे सब राहुल गांधी के फिटनेस का प्रदर्शन नहीं तो और क्या है। वैसे ही समझा सकता है कि ये सीधे सीधे मोदी के समानांतर बहस खड़ी करने का एक तरीका भी है। मोदी के बारे में बीजेपी हमेशा ही उनके घंटों बिना थके काम करते रहने का प्रचार करती रही है। महामारी संकट के दौरान भी ऐसी ही बातें चर्चित रहीं। दोस्तों टी शर्ट पहनकर घूमना भी ऐसा ही एक प्रयोग है। वास्तव में अगर कोई पूरी तरह फिट नहीं है तो सिर्फ विल पावर की बदौलत लंबे समय तक ऐसा करना मुश्किल है। लेकिन राहुल गांधी ने भी वही रणनीति अपनाई है जो 2019 के चुनाव में उनके स्लोगन चौकीदार चोर है के खिलाफ मोदी ने किया था। राहुल गांधी भी अपनी टी शर्ट पर बीजेपी की तरह से सवाल किए जाने का, बीजेपी की तरफ से सवाल किए जाने का अपने तरीके से जवाब दे रहे हैं। दोस्तों, राहुल गांधी को लेकर हमेशा ही उनके छुट्टियों पर चले जाने को लेकर सवाल खड़ा किया जाता रहा है और यही वजह रही कि Bharat Jodo Yatra में राहुल गांधी के शामिल होने पर भी सवाल उठ रहे थे। Bharat Jodo Yatra पर शुरू हुई तो भी लोगों के मन में सवाल था कि क्या राहुल गांधी कन्याकुमारी से कश्मीर तक पदयात्रा करते रहेंगे और बीच में छुट्टी नहीं लेंगे। राहुल गांधी ने अपनी पुरानी आदत लगता है कि छोड़ दी है और अब तक की यात्रा में बने हुए हैं। जबकि Bharat Jodo Yatra पूरी होने में अब कुछ ही दिन बचे हैं। बीच बीच में ऐसे काम आते रहे हैं जब राहुल गांधी को छोटे छोटे ब्रेक लेने पड़े हैं। वैसे राहुल गांधी में चुनाव प्रचार के लिए जाना और हिमाचल प्रदेश में गुजरात में चुनाव प्रचार के लिए जाना और हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सरकार के शपथ ग्रहण में शामिल होना। दोस्तों, सोनिया गांधी की तबीयत ठीक ना होने की वजह से भी राहुल गांधी को ब्रेक लेना पड़ा है, लेकिन वो अब भी कभी छुट्टी पर नहीं गए। अगर थोड़ा आराम किया तो भी तभी जब पूरी यात्रा ब्रेक पर थी। ये सब करके राहुल गांधी लगातार लोगों के बीच बने हुए हैं और इसका फ़ायदा भी साफ तौर पर नज़र आ रहा है। बेशक चुनावी चुनावी हार जीत सत्ता की राजनीति में खास मायने रखती है, लेकिन सबसे ज़रूरी होता है लोगों में पैठ बना चुकी धारणा को बदल पाना। राहुल गांधी का सफ़र सही रास्ते पर तो है, लेकिन मीलों पैदल चलना अभी बाकी है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.